बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students. Physical states of matter के चैप्टर में हम लोग मैटर की स्टेट्स को स्टडी कर रहे थे, जिसमें हमने गैसेस को स्टडी किया और लिक्विड्स के बारे में हम स्टडी कर रहे हैं। और आज के इस लेक्चर में हमने लिक्विड्स की एक बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी refractive index के बारे में स्टडी करना है। इससे पहले लास्ट लेक्चर में हमने विस्कासिटी को एक्सप्लेन किया था कि विस्कासिटी क्या है और किन फैक्टर्स पे विस्कासिटी डिपेंड करती है, लिक्विड की इस प्रॉपर्टी की क्या इम्पोर्टेंस है, इसको कैसे फाइंड किया जा सकता है। आज यही सारी चीज़ें हमने एक और प्रॉपर्टी जो कि refractive index है उसके बारे में स्टडी करनी है। तो आइए देखते हैं कि refractive index क्या है हमारे पास। refractive index जिसको हम स्मॉल एन से डिनोट करते हैं, इसको डिफ़ाइन बेसिकली इस तरह से किया जाता है कि it is the ratio of the velocity of light in vacuum और air to the velocity of that substance in air. ठीक है, यानी मतलब ये है कहने का, अगर आपने लाइट को पास करवाया, उस लाइट की वैक्यूम में जो स्पीड होगी, लाइट की वैक्यूम में स्पीड हमें पता है, वैक्यूम में लाइट की जो स्पीड है वो three ten raised power eight metre per second की स्पीड से लाइट मूव करती है। अब वो उस वैक्यूम से जब किसी और मीडियम में एंटर होगी, ठीक है, वैक्यूम या एयर से किसी सब्सटेंस में आएगी, किसी और मीडियम में आएगी, किसी सब्सटेंस में, उसकी स्पीड जो है लाइट की वो क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। एयर में, वैक्यूम में वो three ten raised power eight metre per second की स्पीड से लाइट मूव करती हुई आ रही होगी, लेकिन जब वही लाइट किसी सब्सटेंस में एंटर होगी, let's suppose कोई लिक्विड हम ले रहे हैं, कोई वाटर है या कोई भी और लिक्विड है, मीडियम चेंज हो, यानी पहले एयर मीडियम है, अब मीडियम कुछ और हो, ठीक है, तो अब उस लाइट की जो स्पीड होगी वो चेंज हो जाएगी। पहले जिस स्पीड से मूव कर रही है, जब वो उस लिक्विड में एंटर होगी, लिक्विड में दाखिल होगी, तो उस लाइट की स्पीड क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। हमने ये देखना है कि रेशो क्या आ रही है, पहले क्या स्पीड थी, बाद में उस मीडियम में एंटर होने के बाद, लिक्विड में एंटर होने के बाद उसकी स्पीड में कितनी चेंज आती है। तो हमने दोनों वेलोसिटीज़ को, दोनों स्पीड को मेज़र करना है, दोनों स्पीड को कैलकुलेट करना है। फिर इसका हमने क्या कर लेना है, रेशो निकाल लेनी है कि velocity of light in substance, कौन सा सब्सटेंस जिसका refractive index हम फाइंड करना चाह रहे हैं, तो उस सब्सटेंस में क्या लाइट की स्पीड है, क्या वेलोसिटी है, उसको हम डिवाइड कर देंगे velocity of the light in air. Air में या वैक्यूम में लाइट की स्पीड क्या होती है। मीन हमने एक एयर को, वैक्यूम को रेफरेंस मान लिया कि इसमें हमें पता है लाइट की स्पीड ये होती है, जब लाइट वैक्यूम से आ रही है तो इस स्पीड से, इस वेलोसिटी से मूव करती हुई आ रही है। जब वही लाइट किसी सब्सटेंस में एंटर होगी तो उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, इन दोनों का हम जब रेशियो लेंगे तो ये आपके पास क्या कहलाता है, refractive index कहलाता है। तो refractive index का आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब कैलकुलेट हम इसको कैसे करते हैं, क्या मैथमेटिकल इसका फार्मूला है। बेसिकली हम ये देखते हैं कि लाइट की जो स्पीड है, लाइट जिस एंगल पे आ रही है ना वैक्यूम से, जब वो मीडियम में चेंज होती है तो उसकी स्पीड क्या होती है, चेंज होती है। हमें कैसे पता चलेगा कि लाइट की स्पीड से मूव कर रही है मीडियम में? हम बेसिकली उसका एंगल देखते हैं, हम एंगल फाइंड करते हैं कि देखें जब लाइट की स्पीड चेंज होती है तो लाइट का एंगल भी क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। पहले वो कि जिस एंगल से आ रही होती है वो उसका एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है। जब वो मीडियम में, जब वो सब्सटेंस में एंटर होगी, उसका सरफेस चेंज होगी, तो उसकी जो स्पीड है वो उसके अंदर मीडियम में चेंज होती है, तो बेसिकली वो किसी ना किसी एंगल पे बेंड हो जाती है। वो वो जो आपके पास लाइट है उसके अंदर रिफ्रैक्शन का फिनोमिना हो जाता है, वो रिफ्रैक्ट हो जाती है किसी एंगल पे। हम उसका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन देखते हैं, फिर हम इन दो एंगल्स का बेसिकली क्या करते हैं, जो हम कैलकुलेट करते हैं चीज़ एक्चुअल में, वहाँ हम एंगल कैलकुलेट करते हैं, फिर एंगल्स की हम रेशियो देखते हैं। तो फार्मूला हमारे पास है refractive index को फाइंड करने का कि होता क्या कि when a ray of light passes from air into a liquid, जब एक लाइट जो है यहाँ पे देखें, ये एक इंसिडेंट रे है, वो एयर से एक लाइट की बीम, एक लाइट की रे आ रही है और वो क्या हो रही है, यहाँ पे एंटर हो रही है किस में, किसी दूसरे मीडियम में, लिक्विड में एंटर हो रही है, जिसका refractive index हमने क्या करना है, फाइंड करना है। ठीक है, तो आपको क्लियर नज़र आ रहा है। पहले देखिए जिस डायरेक्शन में, जिस एंगल पे वो आ रही है, अगर उसके अंदर कोई चेंज ना आती तो उसको फिर यहाँ से यहाँ पे या बिल्कुल सीधा यहाँ पे आना चाहिए था, ये लाइन यूँ बननी चाहिए थी। लेकिन क्या हुआ, आप देख रहे हैं कि जैसे ही उसका मीडियम चेंज होता है, जैसे ही वो एयर से लिक्विड में एंटर होती है तो वो किसी एंगल पे बेंड हो रही है। इस एंगल को, इस फिनोमिने को हम रिफ्रैक्शन कहते हैं कि लाइट का किसी एंगल पे बेंड हो जाना, डायरेक्शन उसकी चेंज नहीं होती। ये नहीं होता कि वो यहाँ पे अगर टकराने के बाद वो वापस आ जाती है किसी एंगल पे, तो इसको कहते हैं रिफ्लेक्शन। तीन प्रोसेस होते हैं, एक है रिफ्लेक्शन, एक है लाइट की रिफ्रैक्शन और एक है ट्रांसमिशन। अगर लाइट बगैर किसी चेंज के, ना कोई उसके अंदर एंगल में चेंज आए, ना किसी उसकी स्पीड में चेंज आए, उसके अंदर पास हो जाती है, तो उसको कहते हैं ट्रांसमिशन।
अगर लाइट किसी एंगल पे टकराने के बाद वापस आ जाती है तो इसको कहते हैं रिफ्लेक्शन। जिस तरह आप देखें, अगर आप मिरर पे लाइट को फॉल करवाएं तो आप देखते हैं कि मिरर पे टकराने के बाद लाइट बिल्कुल बाउंस बैक होती है, बिल्कुल वापस रिफ्लेक्ट होती है, उसको कहते हैं रिफ्लेक्शन। लेकिन अगर लाइट रिफ्लेक्ट भी नहीं होती, ट्रांसमिट भी हो जाती है, लेकिन उसका चेंज क्या आती है कि एंगल चेंज हो जाता है, वो सीधी भी नहीं जाती और वापस भी नहीं आती, बल्कि किसी एंगल पे वो बेंड हो जाती है। तो इस फिनोमिने को हम रिफ्रैक्शन का फिनोमिना कहते हैं। इसलिए इस प्रोसेस को refractive index कहा जाता है। अगर रिफ्रैक्शन तो हुई, रिफ्रैक्शन का फिनोमिना तो हो रहा है, अब इस रिफ्रैक्शन के फिनोमिने के बाद उसमें इंटेंसिटी कितनी है रिफ्रैक्शन की, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना है, हमने ये देखना है। तो ये चीज़ बेसिकली लिक्विड की नेचर पे डिपेंड करती है। लिक्विड जितना विस्कस होगा, मीन लिक्विड की, हर लिक्विड की एक नेचर है, उस पर डिपेंड करता है, वो इनकमिंग लाइट को किस एंगल पे बेंड करता है। तो ये चीज़ बेसिकली डिपेंड करती है डेंसिटी ऑफ लिक्विड पे। जितना ज़्यादा डेंस लिक्विड होगा, जितना ज़्यादा डेंस लिक्विड होगा, उसका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन उतना ज़्यादा होगा, वो लाइट पे उतना ज़्यादा इंटरेक्ट करेगा, वो लाइट को उतना ज़्यादा एंगल पे क्या करेगा, रिफ्रैक्ट करेगा। तो ये लिक्विड की डेंसिटी पर डिपेंड करती है। तो इनफैक्ट हम कह सकते हैं कि जो refractive index का फिनोमिना है वो हमारे पास किस पर डिपेंड करता है, लिक्विड की नेचर पे। और लिक्विड की कौन सी प्रॉपर्टी, डेंसिटी पे। जितना ज़्यादा डेंस होगा, मालिक्यूल्स करीब करीब होंगे, वो लाइट को पास नहीं होने देगा, लाइट को पेनिट्रेट नहीं करने देगा, वो उतना ज़्यादा लाइट को रोक लेगा, लाइट की स्पीड को कम कर देगा। तो बेसिकली हमारे पास ये फ़र्क ज़्यादा आ जाएगा ना। देखिए हमने फार्मूला क्या पुट करना है, देखिए हमने रेशो फाइंड करनी है, velocity of light in liquid to the velocity of light in vacuum. तो सब्सटेंस में यानी हमारे पास ऊपर न्यूमरेटर में जितना ज़्यादा वैल्यू कम आती जाएगी, देखिए जितना ज़्यादा डेंस मीडियम होगा उतना उसकी उस लिक्विड के अंदर, उस मीडियम के अंदर स्पीड कम होगी। स्पीड कम होगी तो हमारे पास ये वाली जो वैल्यू है velocity of light in substance, ये कम आएगी। ये जितनी कम आएगी, अभी आपको पता है न्यूमरेटर की वैल्यू जितनी कम होगी, ओवरऑल जो आपके पास रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, कम आएगा। आप बहुत अच्छे से जानते हैं मैथ को, ठीक है। डिनोमिनेटर में जो वैल्यू बढ़ेगी या कम होती है तो ओवरऑल वैल्यू आपके पास कम आएगी। तो इस तरह आपके पास सब्सटेंस जितना ज़्यादा डेंस होगा, मीन उसके अंदर लाइट की वेलोसिटी जितनी कम होगी, उतना आपके पास refractive index की वैल्यू क्या आएगी, कम आएगी। तो इन शॉर्ट हम इसको ये अब कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि refractive index of a liquid depends upon the density of that liquid. The more denser is the liquid, the more viscous, sorry क्या नाम है उसका, refractive index की जो वैल्यू है वो उतनी क्या होगी, ज़्यादा होगी। ठीक है जी। तो ये चीज़ आपको क्लियर आ गई, क्लियर हो गई। ये देखिए यहाँ पे आपको ये चीज़ जो है वो नज़र आ रही है, ये सारा रिफ्रैक्शन रिफ्रैक्शन का फिनोमिना हो रहा है। फिर हमने इस एंगल को फाइंड करना है कि किस एंगल पे आपने लाइट को इंसिडेंट करवाया था, उसका एंगल ऑफ इंसिडेंस जो होगा उसका साइन आई ले लेंगे, उसको आप डिवाइड कर देना आपने angle of refraction sine R पे। तो in angle of incidence to the angle of refraction का जो रेशो आती है ये भी आपके पास क्या है, क्या है, refractive index की आपको वैल्यू देगा।
उसके बाद दो किस्म की रिफ्रैक्ट रिफ्रैक्शन दो किस्म की होती है, एक है स्पेसिफिक रिफ्रैक्शन और एक है मोलर रिफ्रैक्शन। स्पेसिफिक रिफ्रैक्शन क्या है, इन आ, का जो बेसिक चीज़ है वो एक ही है, थोड़ा सा हम इसमें यूनिट चेंज कर देते हैं तो इस बेस पे इसकी ये टाइप चेंज हो जाती है। लॉरेंस एंड लॉरेंस, ठीक है, they purely form theoretical consideration derive the following relation for the refractive power of the substance. ये बेसिकली आपके पास एक रिलेशन है refractive index और का और डेंसिटी का डायरेक्ट। पहले हमने जो फार्मूला देखा उसमें हमने जो हम प्रैक्टिकल परफॉर्म करेंगे, हमें जो हमारा इंस्ट्रूमेंट होगा वो डायरेक्टली हमें angle of incident, angle of reflection refraction measure करके आपको डिजिटली आपको refractive index की वैल्यू देगा। लेकिन बेसिकली उसके पीछे प्रिंसिपल क्या है, refractive index की वैल्यू के अंदर वेरिएशन आ रही है, किसी लिक्विड की कम है किसी की ज़्यादा है, वो किस बेस पे आ रही है, हमने केमिस्ट्री पढ़नी है, हमने उसके पीछे लॉजिक्स देखनी है। तो लॉजिक क्या है, डेंसिटी है। लिक्विड्स की जो refractive index की वैल्यू में चेंज आ रही है वो किस बेस पे आ रही है, वो डेंसिटी की बेस पे आ रही है। तो लॉरेंस ने डीप एट the end जाकर, ठीक है, उसने इसका रिलेशन बताया, बेसिकली डायरेक्ट डेंसिटी का refractive index के साथ क्या रिलेशन है, तो ये आपके पास नज़र आ रहा है आपको इन्वर्स रिलेशन है, R S is equal to, ये देखिए वन ओवर डी, तो जितनी ज़्यादा डेंसिटी होगी उतना refractive index की वैल्यू क्या होगी, कम होगी। तो ये आपके पास स्पेसिफिक रिफ्रैक्शन है, डी डेंसिटी है एंड यहाँ पे refractive index की वैल्यू है, सिंपल refractive index की वैल्यू है, the value of R S was constant at all temperature. तो ये हमारे पास एक कांस्टेंट स्पेसिफिक रिफ्रैक्शन आ जाती है जो कि कांस्टेंट वैल्यू है, स्पेसिफिक रिफ्रैक्शन, इसमें हम चेंज नहीं कर रहे। दूसरी ये होती है मोलर रिफ्रैक्शन। अगर आप उसी refractive index को, यानी जो आप लिक्विड यूज़ कर रहे हैं उसका कंसंट्रेशन यूनिट आप कौन से यूज़ कर लें, मोलैरिटी वाला मोलर यूनिट यूज़ कर लें, ठीक है जी। तो मोलर रिफ्रैक्शन क्या होती है कि अगर आप जो लिक्विड जिसका refractive index आपने फाइंड करना है उसको अगर आप मोलैरिटी, उसको जो यूनिट जो भी है उसको आप क्या कर दें, मॉलिक्यूलर मैस में चेंज कर दें, यानी उसको मोलैरिटी इंट्रोड्यूस करें तो वो मोलर रिफ्रैक्शन बन जाएगा। डायरेक्ट हम ये भी कह सकते हैं आर एम, यानी जो आपके पास मोलर रिफ्रैक्शन है ये basically it is the product of specific refraction, इसको आप उस लिक्विड के मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दें, यानी ये सारी चीज़ जो है इसको आप capital M molar mass of the liquid के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो ये आपके पास मोलर रिफ्रैक्शन आ जाएगा, क्योंकि आपने उसको किस में चेंज कर दिया, मोलैरिटी में। ठीक है, आपको पता है डेंसिटी किस में होती है, किलोग्राम पर मोल में या ग्राम सॉरी ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में, ठीक है, या किलोग्राम पर डेसीमीटर क्यूब में होती है। अब जब उसको मोलर मास पे डिवाइड करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे उसके साथ, तो ये किलोग्राम किलोग्राम से कैंसिल हो जाएगा, तो वो पर मोल बन जाएगी फिर, ठीक है, वो पर डेसीमीटर क्यूब ही है, यानी वो पर मोल, यानी उसका जो मोलैरिटी आपको पता है किस में होती है, मोलैरिटी का फार्मूला क्या है, ग्राम पर डेसीमीटर क्यूब है।
कंसंट्रेशन यूनिट है ना, सॉरी मोल पर डेसीमीटर क्यूब, हाँ जी। तो ये जो एम है ये मोल पर डेसीमीटर क्यूब है, ठीक है, और जो डेंसिटी थी वो किलोग्राम पर डेसीमीटर क्यूब थी। तो आप आर एम मोलर रिफ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो मॉलिक्यूलर मास से मल्टीप्लाई करेंगे इस इक्वेशन वन को, ठीक है। ये देखिए एम से उसने मल्टीप्लाई कर दिया, तो value of molar refraction is characteristic of a substance and is temperature independent. तो ये भी टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं करती, ठीक है, ठीक है जी। तो ये हमारे पास स्पेसिफिक रिफ्रैक्शन और मोलर रिफ्रैक्शन में थोड़ा सा डिफरेंस है कि स्पेसिफिक रिफ्रैक्शन सिंपल, उसमें हमने ये आपको फार्मूला नज़र आ रहा है, उसमें मोलर मैस नहीं है। अगर उसी स्पेसिफिक रिफ्रैक्शन स्पेसिफिक जहाँ पे भी आ जाए तो उसमें हम यूनिट जो है वो किलोग्राम ग्राम का मैस टाइप ये यूनिट यूज़ करती है। मोलर रिफ्रैक्शन में हमने उसको मोलैरिटी में चेंज कर दिया। कैसे चेंज किया कि सिंपल स्पेसिफिक रिफ्रैक्शन को आप मल्टीप्लाई कर दें किसके साथ, मालिकुलर मैस के साथ, तो वो मोलर रिफ्रैक्शन बन जाएगी आपके पास, ठीक है। अब चूंकि ये रेशियो है रिफ्रैक्शन की, ये रेशियो ही होती है, तो ये टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। जितना आपके पास चेंज एक ऊपर आएगी उतनी ही चेंज नीचे आएगी, तो ओवरऑल रेशियो आपके पास सेम आएगी। इसलिए हम कहते हैं कि स्पेसिफिक रिफ्रैक्शन भी और मोलर रिफ्रैक्शन भी ये टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है, ठीक है। और ये चीज़ बेसिकली डिपेंड किस पे करती है, ये डिपेंड करती है जो लाइट आ रही है उसकी वेवलेंथ क्या है, उसकी स्पीड और उसकी वेवलेंथ पे डिपेंड करती है। वो कितना, देखें अगर लॉन्गर वेवलेंथ की लाइट है तो वो ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करेगी, कम है तो इस तरह से उसकी फिर उसकी फिर पेनिट्रेशन पावर भी कम या ज़्यादा हो सकती है। वेवलेंथ आप जितनी शार्ट करते जाएंगे उसकी एनर्जी उतनी बढ़ती जाएगी। तो ये बेसिकली सारी चीज़ लाइट की नेचर पे डिपेंड करती है, इनकमिंग लाइट कौन सी है। तो refractive index की वैल्यू सिर्फ किस पे डिपेंड करती है, इनकमिंग लाइट की उस पर या फिर नेचर ऑफ द लिक्विड पे कि वो उसकी डेंसिटी कितनी कम है या ज़्यादा है। नेक्स्ट हमारे पास है आखिरी इसमें कंटेंट कि हम refractive index को फाइंड कैसे कर सकते हैं। प्रैक्टिकली आपके कोर्स कंटेंट में, प्रैक्टिकल के कोर्स कंटेंट में भी ये है, आपने refractive index को फाइंड करना है। इसके लिए हम एब रिफ्रैक्टोमीटर एक इंस्ट्रूमेंट है उसको यूज़ करते हैं। ये आपके सामने आपको नज़र आ रहा है, ये है एब रिफ्रैक्टोमीटर। इस एब रिफ्रैक्टोमीटर को यूज़ करते हुए हमने क्या करना है, किसी भी लिक्विड की जो हमारा गिवन लिक्विड होगा उसका refractive index हमने फाइंड करना है। तो सबसे पहले आप इसकी इंस्ट्रूमेंटेशन को देखें, ये रिफ्रैक्टोमीटर आपको दिखाया गया है, ये ओवरऑल इसकी मशीन है, लेकिन इसके अंदर जो वर्किंग पार्ट्स हैं किस तरह से काम करता है या आपको इसका इंटरनल एक डिज़ाइन जो है वो दिखाया गया है। इसमें देखें सबसे पहले आपके पास ऊपर यहाँ पे फिक्स्ड टेलीस्कोप है। इस टेलीस्कोप की मदद से आपने क्या करना है, उसमें ऑब्जर्व करना है, देखना है, आपने लाइट को यहाँ पे फॉल करवाना है।
सॉरी टेलीस्कोप से आप उसको देखेंगे कि लिक्विड की जो पोजीशन है वो उसके मुताबिक उस मिरर के अकॉर्डिंग आ रही है या नहीं आ रही। अच्छा, ये आपके पास मिरर है, आपने क्या करना है, मिरर मिरर पे लाइट पड़ेगी। अब मिरर को आपने इस तरह से एडजस्ट करना है कि लाइट मिरर पे पड़ने के बाद रिफ्लेक्ट होकर यहाँ पे पड़े। ये आपके पास लिक्विड फिल्म है, ठीक है। ऊपर भी उसके ऊपर एक प्रिज्म है, नीचे भी प्रिज्म है। यहाँ पे ये वो लिक्विड की फिल्म है, लिक्विड की लेयर है जिसका आपने refractive index फाइंड करना है। इसका प्रोसीजर में देखते हैं अभी किस तरह से काम करेंगे। तो ये दो प्रिज्म है आपके पास, उन प्रिज्म के दरमियान आपने वो लिक्विड इंट्रोड्यूस करवाना है, उसकी एक लेयर बना लेंगे, एक थिन फिल्म बना लेंगे, ठीक है, जिसको हमने फिर फाइंड करना है। उसके बाद यहाँ से टेलीस्कोप से आप उसकी पोजीशन देखेंगे, बिल्कुल उसके सामने आनी चाहिए, लाइट उसके सेंटर में पड़नी चाहिए। और इधर फिर उस आर्म के ज़रिए से एक स्केल लगा है, स्केल के ऊपर जो सुई होगी वो आपको एग्जैक्ट refractive index की वैल्यू फाइंड करके दे देगी। आपको इसमें कोई कैलकुलेशन नहीं करनी। ये डिजिटल एक इंस्ट्रूमेंट है जो आपको उस लिक्विड की refractive index की वैल्यू फाइंड करके देगा। अब इसका जो है प्रोसीजर पढ़ते हैं, किस तरह से हम इसमें से refractive index की वैल्यू को फाइंड कर सकते हैं। <clears throat> तो सबसे पहले आपने क्या करना है, एक thin film of the liquid is placed between the two prism. ये आपके पास ये अपर प्रिज्म है, ये लोअर प्रिज्म है। ये जो आपको दो ब्लू प्रिज्म नज़र आ रहे हैं, प्रिज्म का आपको पता है उसका क्या फंक्शन होता है, उसने लाइट की जो लाइट को फोकस करना होता है, फोकस करना है और उसको मोनोक्रोमेटिक लाइट बनाना है, एक ही वेवलेंथ उसमें से पास हो सके। अब यहाँ पे क्या होगा, इन दो प्रिज्म के दरमियान, लोअर और अपर प्रिज्म के दरमियान हमने क्या करना है, उस लिक्विड का एक या दो ड्रॉप वहाँ पे डाल देना है जिसका refractive index हम फाइंड करना चाह रहे हैं। पहला स्टेप आपके पास ये होगा। सेकंड स्टेप पे आपने क्या करना है, light from a sodium lamp. हम नॉर्मली refractive index को फाइंड करने के लिए अभी मैंने आपको एक बात कही कि ये लाइट की नेचर पे भी डिपेंड करती है, लाइट किस इंटेंसिटी की होगी, लाइट की वेवलेंथ क्या होगी। तो फिर उसके लिए हम स्पेसिफिक वेवलेंथ के लिए ऑब्टेन करने के लिए हम स्पेसिफिक लाइट सोर्स यूज़ करते हैं। refractive index फाइंड करने के लिए नॉर्मली हम सोडियम लैंप यूज़ करते हैं। सोडियम लैंप की एक स्पेसिफिक इंटेंसिटी की एक ही वेवलेंथ की लाइट उसमें से जो है वो रिलीज़ होगी। ये फिर आगे स्पेक्ट्रोस्कोपी के लिए आप पढ़ेंगे, उसमें एक काफ़ी डिटेल है कि किस बेस पे उसकी किस वेवलेंथ की लाइट निकलेगी, उसमें इमिशन होती है, अब्जॉर्प्शन होती है, फिर वो एक फिनोमिना है ट्रांजिशन का, तो उसमें हम डिटेल में नहीं जा, जा रहे वहाँ पे। आपने सोडियम लैंप को क्या करना है, जलाना है, उसमें से क्या होगी, लाइट निकलेगी। उस लाइट को आपने मिरर पे क्या करना है, फॉल करवाना है। मिरर को फिर आपने इस तरह से एडजस्ट करवाना है कि उसकी लाइट की जो बीम है वो आपके पास लोअर प्रिज्म में से पास होती हुई लिक्विड की फिल्म पे पड़े, लिक्विड के फिल्म के सेंटर पे यहाँ पे पड़े। इस तरह से आपने इसको एडजस्ट करना है।
अच्छा जी, the hypotenuse surface of the lower prism is ground and therefore light enters the liquid at all angles of incident. अब लाइट उस पर तमाम एंगल ऑफ इंसिडेंस पे पड़ रही है, हर एंगल पे, यानी जो इनकमिंग लाइट आपके पास आ रही है सोर्स से, हमने इस तरह से इसको प्रिज्म को क्या किया, ग्राउंड किया, क्योंकि प्रिज्म ने लाइट को डिस्पर्स कर देना होता है। तो ये तमाम एंगल्स पे लाइट यहाँ पे भी पड़ेगी, यहाँ पे भी पड़ेगी, इधर भी पड़ेगी। इस पूरी जो आपके पास लिक्विड की फिल्म है उस पूरी फिल्म के ऊपर हर एंगल ऑफ इंसिडेंस पे लाइट वहाँ पे क्या होगी, पड़ेगी। उसके बाद however no ray can enter the upper prism with greater angle of refraction than the grazing incidence slightly less than 90 degree. देखें अब यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, एंगल ऑफ इंसिडेंट, हर एंगल ऑफ इंसिडेंट पे लाइट आ रही है, लेकिन जब वो वहाँ से एंटर होगी अपर प्रिज्म से, जब टेलीस्कोप में जो लाइट जा रही है, अपर प्रिज्म में जो लाइट जा रही है वो सारी लाइट नहीं जाएंगी, हर लाइट लोअर प्रिज्म से लोअर प्रिज्म तक पहुंचेगी, हर इंसिडेंट की लाइट पहुंचेगी, लेकिन लोअर प्रिज्म से बाद उस फिल्म से गुजरने के बाद अपर प्रिज्म में सारी लाइट्स नहीं जाएंगी, सिर्फ वही लाइट जाएंगी जिसका एंगल ऑफ जो इंसिडेंट है वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन से कम हो। इसका क्या मतलब है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ इसको मैं आपको यहाँ से समझाऊंगा। देखें इस डायग्राम में ये जो लाइट आ रही है इंसिडेंट रे, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि इसका इंसिडेंट जो एंगल है लेट्स सपोज थर्टी डिग्री है, तो थर्टी डिग्री है इसका एंगल ऑफ इंसिडेंट, वो पास हो गया, रिफ्लेक्शन का फिनोमिना हुआ, refractive index हुई। अगर मैं इसका एंगल बढ़ाता हूँ, बढ़ाऊँ बढ़ाऊँ, इधर लेकर आऊँ, यहाँ पे आकर इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना हो रहा है, नाइन्टी डिग्री। नाइन्टी डिग्री इसको हम ग्रेजिंग एंगल भी कहते हैं। अब इस 90 डिग्री तक अगर आप लाइट पास करवाते हैं तो भी रिफ्लेक्शन का फिनोमिना होगा, आपको रिफ्लेक्शन मिलेगी और आप उसका refractive index फाइंड कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसका 90 डिग्री से भी एंगल ऑफ इंसिडेंट कम करते हैं, यानी 90 डिग्री से भी इसको सॉरी 90 डिग्री से भी बढ़ाते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंट, इसको मज़ीद नीचे लेकर आते हैं, अब इसका मतलब ये वैक्यूम से आ ही नहीं रही, ये लिक्विड से आ रही है, तो अब तो रिफ्लेक्शन नहीं होगी, इसको हम रिफ्लेक्शन नहीं कहेंगे। अब वो लाइट जाती भी है यहाँ से गुजरने के बाद फिर वापस उसी लिक्विड में, उसी मीडियम में वापस आती है, तो ये तो रिफ्लेक्शन हो जाएगी ना, रिफ्लेक्शन नहीं होगी, ठीक है। तो इसलिए इस इंसिडेंट एंगल का, इंसिडेंट रे का जो एंगल है वो क्या होना चाहिए, इस ग्रेजिंग एंगल मीन 90 डिग्री के एंगल से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद क्या करेंगे, जब लाइट वहाँ पे पड़ेगी, अब इस लाइट को जो रिफ्लेक्शन वहाँ पे जाती है, किस एंगल पे उसकी रिफ्लेक्शन होती है, ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन और एंगल ऑफ इंसिडेंट की रेशियो देखकर आपको रिफ्लेक्टोमीटर स्केल पे आपको जो है वो क्या कर देगा, उसकी वैल्यू फाइंड करके डिजिटली आपको वो वैल्यू दे देगा। आपने स्केल पे सिंपल वैल्यू देखनी है, आपको कैलकुलेट करके वो वैल्यू देगा, आपको किसी किस्म की कैलकुलेशन की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग क्या कर सकते हैं, refractive index फाइंड कर सकते हैं। लास्ट पे इसकी एप्लीकेशन है, मोलर रिफ्रैक्शन की वैल्यू से आप केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन फाइंड कर सकते हैं। मीन ये है कि अगर आपने बेंजीन आपने लिया लिक्विड, अब बेंजीन लिक्विड की आपने refractive index की एक वैल्यू फाइंड की एब रिफ्रैक्टोमीटर की मदद से, वो वैल्यू आपके पास आ गई। इसके बाद हर एंगल की, हर एटम की, हर उसके अंदर मौजूद बॉन्ड की अलग अलग refractive index भी हो सकती है, वो भी आप फाइंड करें, उन तमाम को कैलकुलेट करें। देखिए आपके पास जो है बेंजीन का हम ये देखना चाह रहे हैं, बेंजीन के पांच स्ट्रक्चर हैं, ठीक है। अब उसमें से बेस्ट स्ट्रक्चर कौन सा है, एक्चुअल स्ट्रक्चर कौन सा है, हम ये अप्रोच करना चाह रहे हैं। तो हम एक बेंजीन की ओवरऑल प्रैक्टिकली उसकी रिफ्रैक्टिव refractive index की वैल्यू फाइंड करके रख लेंगे। उसके बाद फिर हम बेंजीन के हर स्ट्रक्चर की, हर एंगल, हर बॉन्ड की इंडिविजुअली refractive index की वैल्यू फाइंड करके उनको कैलकुलेट करेंगे। तो जिस स्ट्रक्चर की वैल्यू हमारी प्रैक्टिकल वैल्यू के करीब तरीन आएगी तो वो वाला स्ट्रक्चर हम ट्रू मानेंगे, बाकी के स्ट्रक्चर हम कहेंगे कि ये हमारी थियोरेटिकल बेस पे स्ट्रक्चर है, वो एक्चुअल स्ट्रक्चर नहीं है। तो इस तरह से केमिकली कॉन्स्टिट्यूशन भी हम फाइंड कर सकते हैं कि एक्चुअल स्ट्रक्चर कौन सा है। यहाँ पे कुछ एटम्स की आपके पास कुछ एटम्स की और कुछ रिंग्स की वैल्यू दी गई है refractive index की, मोलर रिफ्रैक्शन की वैल्यू के कार्बन की हमेशा इतनी होती है, हाइड्रोजन एक की इतनी होती है। देखें हाइड्रोजन की एक ही वैल्यू होती है, बेंजीन की हम फाइंड कर सकते हैं। बेंजीन में कितने हाइड्रोजन है, छः हाइड्रोजन है। बेंजीन में कितने कार्बन है, छः कार्बन है। एक की दो है, इसको छः से मल्टीप्लाई करें एक आ जाएगी। एक हाइड्रोजन की एक है, छः की कितनी होगी, इसको मल्टीप्लाई करें, दोनों को एडअप कर लें। फिर उसमें हर सिंगल बॉन्ड की कितनी होती है, हर डबल बॉन्ड की कितनी होती है, three member ring, six member ring की कितनी होती है, इसको आप ऐड कर लें। तो ये एक आपके पास ओवरऑल बेंजीन की वो वैल्यू आ गई जो आपने कैलकुलेट की है। फिर इस कैलकुलेटेड वैल्यू को आप अपनी प्रैक्टिकली वैल्यू जो आपने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करके फाइंड किया उसके साथ क्या करें, मैच करें। तो जिस स्ट्रक्चर की कैलकुलेटेड वैल्यू हमारी एम्पिरिकल वैल्यू के साथ मैच करेगी वो वाला स्ट्रक्चर क्या होगा, बेस्ट स्ट्रक्चर होगा, हम उसको ट्रू मान लेंगे। और हम इस तरह से एक आ, हमने स्ट्रक्चरल स्टडी कर ली अपने उस कंपाउंड की, ठीक है जी। तो ये refractive index के बारे में सारी बातें थी। इसके अलावा आपको कोई कन्फ्यूजन है, कोई क्वेश्चन है, किसी बात की समझ नहीं आई तो आप डिस्कशन क्लास में कंसर्न कर सकते हैं।